बड़ी खबर है, गृह मंत्री अमित शाह ने सीएम धामी से फोन पर बात की है। उत्तराखंड में कई स्थानों पर आई आपदा की जानकारी ली है। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने राहत बचाव कार्य की जानकारी दी है। बड़ी खबर इस वक्त यह है कि जो हालात इस वक्त उत्तराखंड के अंदर भी कई जगहों पर बने हुए हैं। आपने देखा कि किस तरह से टिहरी के अंदर हादसे की खबर सामने आई। इसके अलावा आपने ये भी देखा कि चारधाम यात्रा में जो श्रद्धालु पहुंच रहे हैं उनको लेकर भी खबर आई कि दरअसल वो करीब करीब 200 श्रद्धालु बताए गए जो फंस गए थे, जिन्हें रेस्क्यू हालांकि सुरक्षित तौर पर कर लिया गया है। लेकिन अब गृह मंत्री अमित शाह ने सीएम धामी से फोन पर बात की है। उत्तराखंड में कई स्थानों पर जो हालात बने हुए हैं, जो आपदा की जानकारी सीएम धामी से गृह मंत्री ने ली है और सीएम धामी ने राहत बचाव कार्य को लेकर जानकारी दी है। देखिए, सीएम धामी लगातार एक्टिव मोड में है इन हालातों को लेकर और उत्तराखंड में भी अभी अगर बात की जाए अगले कुछ दिनों तो राहत की उम्मीद नजर नहीं आती है। अभी भी मौसम विभाग जिस तरह से पूर्वानुमान जारी कर रहा है उसको देखते हुए ये कहा जा सकता है कि उत्तराखंड में अगले 3 से 4 दिन अभी कई जगहों पर भारी रह सकते हैं। लेकिन किस तरह की व्यवस्था है, किस तरह के इंतजामात किए गए हैं उत्तराखंड सरकार की तरफ से, सीएम धामी की तरफ से, उन्हीं को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने सीएम धामी से फोन पर बातचीत की है और इन हालात को लेकर जानकारी ली है। अपडेट इस वक्त यही है कि गृह मंत्री अमित शाह ने सीएम धामी से फोन पर बात की है और उत्तराखंड में कई जगहों पर जो आपदा की जानकारी है उसको लेकर ही उन्होंने सीएम धामी से बात की है। राहत बचाव कार्य को लेकर सीएम धामी से गृह मंत्री ने बातचीत की है। हालांकि कई जगहों से ऐसे हादसों की खबरें उत्तराखंड से भी सामने आई है।